Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number ये 282 है। UPPSC PCS के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन है, नीचे दिए गए कुछ युग्म हैं, एक तरफ अभियान का नाम है और दूसरी ओर उसका उद्देश्य है। इनमें से कौन सा जो है सही सम्मिलित है? Operation Kaveri, operation Ganga, operation Devi Shakti, operation Dost. तो चार में से केवल एक ही सही सम्मिलित है। सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी और भूकंप प्रभावित तुर्की और सीरिया में बचाव एवं राहत सामग्री ऑपरेशन गंगा और रूस के साथ संघर्ष के बीच यूक्रेन से भारतीय छात्रों को निकालना ऑपरेशन देवी शक्ति और अफगानिस्तान में तालिबान के हमले से वहां फंसे भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन दोस्त। ठीक है, भारत और भारत की सेना के द्वारा चलाया गया अभियान है ये। तो कौन सा इसमें करेक्ट है? देखिए, भूकंप प्रभावित तुर्की और सीरिया में बचाव एवं राहत सामग्री भेजने के लिए ऑपरेशन दोस्त है, तो गलत हो गया बी वाला स्टेटमेंट भी और डी वाला भी गलत हो गया, क्योंकि अफगानिस्तान में तालिबान के हमले के समय वहां फंसे भारतीयों को निकालने के लिए वो ऑपरेशन देवी शक्ति था और रूस के साथ संघर्ष के बीच यूक्रेन से भारतीय छात्रों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा। तो करेक्ट केवल पहला ही होगा। ठीक है, ऑपरेशन कावेरी, सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाना, ऑप्शन नंबर ए। तो ऑपरेशन कावेरी, सूडान में फंसे भारतीयों को वापस लाना। देखिए, सूडानग्रस्त संकटग्रस्त सूडान से फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए केंद्र सरकार ने ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है। दरअसल सूडान में गृह युद्ध की वजह से जो है हमारे कई लोग वहां फंस गए, इसलिए उन्हें सुरक्षित लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया। बाकी रूस के साथ संघर्ष के बीच यूक्रेन से भारतीय छात्रों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया और अफगानिस्तान में तालिबान के हमले के समय ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया गया और भूकंप प्रभावित तुर्की और सीरिया में बचाव एवं राहत सामग्री भेजने के लिए ऑपरेशन दोस्त चलाया गया। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न, विकासवाद के सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा करेक्ट है? इसमें यूपीएससी सवाल कर सकती है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक में चार्ल्स डार्विन ने विकासवाद का सिद्धांत प्रतिपादित किया और इस सिद्धांत के मुताबिक जो प्रकृति है वो क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये सवाल? हाल ही में जो है एनसीईआरटी की किताबों से डार्विन को हटा दिया गया है। फिलहाल ये करेक्ट हैं दोनों के दोनों। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसकी है? चार्ल्स डार्विन की है। प्रश्न एक तो यही बन सकता है कि लैमार्क की है, डार्विन की है, हुआगो डी ब्रिज की है, जॉनसन की है, किसकी है?
देखिए, चार्ल्स डार्विन का मत था कि प्रकृति जो है वो क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है और विकासवाद कहलाने वाला यही सिद्धांत आधुनिक जीव विज्ञान की नींव बना और इसके मुताबिक परिस्थितियों के अनुरूप अपने आप को ढालने की व्यवस्था जो है प्रजाति विविधता को जन्म देती है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन डार्विन ने किया था 1859 में, उनकी पुस्तक में प्रकाशित हुआ था द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज में। इसलिए डार्विन को मानव इतिहास का सबसे बड़ा वैज्ञानिक माना जाता है। दरअसल ये खबर न्यूज़ में क्योंकि एनसीईआरटी ने विकासवाद के इस सिद्धांत को सिलेबस से हटा दिया, जिसके बाद कई वैज्ञानिकों ने इस पर आपत्ति जताई है और न्यूज़ बनी हुई है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर अजय निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? पिछले एक दशक में देश में खोले जाने वाले बैंक खातों की संख्या में तीन गुना की वृद्धि हुई है और इन सभी नए बैंक खातों में पचास प्रतिशत से अधिक महिलाओं के स्वामित्व में हैं। ये बैंक खाते पचास प्रतिशत अधिक महिलाओं के स्वामित्व में, ठीक है। तीन गुना की वृद्धि हुई, यहीं अगर पाँच गुना छः गुना कुछ और आ जाता तो गलत हो जाती संख्या, लेकिन करेक्ट है फिलहाल, जनसंख्या भी बढ़ी है तो पचास प्रतिशत से अधिक महिलाओं के खाते हैं उसमें इन तीन गुना में, तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो वर्ष 2014 में प्रधानमंत्री के द्वारा शुरू की गई जन धन योजना है। प्रधानमंत्री जन धन योजना के बाद से देश में खुले बैंक खातों की संख्या मार्च 2015 में एक सौ सैंतालीस मिलियन थी, जो जून 2022 में बढ़कर चार सौ बासठ मिलियन हो गई। तो डेढ़ सौ इसको राउंड फिगर माने तो पंद्रह या पैंतालीस, तो तीन गुना हो गई। करेक्ट है पहला स्टेटमेंट, और दूसरा भी करेक्ट है। इन सभी नए बैंक खातों का छप्पन प्रतिशत महिलाओं के स्वामित्व में है, ठीक है, तो करेक्ट हो गया दूसरा स्टेटमेंट भी। क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय निम्नलिखित में से कौन सा महिलाओं पर जलवायु परिवर्तन का प्रभाव है? उनकी सामाजिक और आर्थिक कमजोरियों के कारण विस्थापन, जलवायु परिवर्तन के कारण खाद्य असुरक्षा के प्रति अधिक संवेदनशीलता, उनके कार्यभार में वृद्धि और शारीरिक नुकसान का अधिक जोखिम, महिलाओं को कुपोषण, एनीमिया और अन्य स्वास्थ्य स्थितियों से पीड़ित होने की अधिक संभावना। उपरोक्त में से कौन सा सही है? इस तरह के प्रश्न एग्जाम्स में आते हैं तो लगभग सही सारे स्टेटमेंट करेक्ट होते हैं, ठीक है। यहाँ भी चारों के चारों करेक्ट हैं, पढ़ने से लग रहा है कि चारों करेक्ट हैं, तो डी है इसका आंसर। उपरोक्त सभी एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता कुछ है नहीं इसमें। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। भारतीय तटीय पारिस्थितिक तंत्र वर्तमान में किन चुनौतियों का सामना कर रहे हैं? अक्षय ऊर्जा, आवास विनाश, ओवरफिशिंग, आक्रामक प्रजातियां, उद्योगों का तीव्र विकास।
इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न और पढ़ने से लग रहा होगा कि इसमें कौन कौन से करेक्ट हैं। देखिए, औद्योगिक का, उद्योगों का तीव्र विकास हो रहा है, तीव्र विकास हो रहा है तो पारिस्थितिक तंत्र को हानि पहुंचेगी। आवास की क्षति हो रही है, ओवर फिशिंग हो रही है, आक्रामक प्रजातियाँ हैं, तो एक तीन चार पाँच, लेकिन अक्षय ऊर्जा भी, तो सारे के सारे करेक्ट हो गए। डी है इसका आंसर। ठीक है, तो सारे के सारे करेक्ट हैं, वन टू थ्री फोर, इसको पढ़ लीजिएगा आप। पहला करेक्ट है, चौथा करेक्ट है, और क्या है, तीसरा और पांचवा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर अजय इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर, कौन सा इसमें सही होगा? वर्ष 2017 में रेल बजट को केंद्र बजट में मिला दिया गया और एक वर्ष समिति की सिफारिश ने 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया। सत्रह में किया गया था या उन्नीस में? सत्रह में किया गया था, करेक्ट है। और देश की आज़ादी से पहले चलें तो एक वर्ष समिति की सिफारिश ने 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया था। ठीक है, तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। सी है इसका आंसर। 2017 में जो है फिर से मिला दिया गया। देखिए, रेल बजट को 2017 में केंद्रीय बजट के साथ मिला दिया गया था, जिससे ब्रिटिश शासन के तहत 1924 में शुरू एक जो प्रथा है वो समाप्त हो गई। और श्री विवेक देवराय की अध्यक्षता वाली नीति आयोग की एक समिति ने अलग रेल बजट की प्रथा को समाप्त करने के लिए एक श्वेत पत्र की सिफारिश प्रस्तुत की थी, ये नाम याद रखिएगा। तो करेक्ट हो गया पहला स्टेटमेंट। वर्ष 1920 में सर विलियम एकवर्थ की अध्यक्षता में एकवर्थ समिति का गठन किया गया था, ठीक है, और इसने केंद्रीय आम बजट से रेल बजट को अलग करने करके भारतीय रेलवे के समेकन और राष्ट्रीयकरण की सिफारिश की थी, तो दूसरा वाला भी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सी सुविधाएँ जो हैं आमतौर पर निवेश के पीपीपी मॉडल से जुड़ी हैं? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप कौन कौन सी है इनमें? लागत और समय बढ़ जाता है, जटिल कानूनी व्यवस्था, उन क्षेत्रों में निवेश के लिए अधिक सार्वजनिक संसाधन जहां निजी निवेश प्रवेश करने में शर्म आ सकती है। निम्नलिखित में से कौन सी सुविधाएँ आमतौर पर निवेश के पीपीपी मॉडल से जुड़ी हैं? सभी हैं ये तीनों, पहली भी, दूसरी भी, तीसरी भी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
देखिए, पीपीपी परियोजनाओं में महत्वपूर्ण निर्माण जोखिम शामिल है, जैसे कि लागत में वृद्धि, देरी, गुणवत्ता के मुद्दे। ये जोखिम अप्रत्याशित घटनाओं जैसे कि प्राकृतिक आपदाओं, श्रम हड़तालों, आपूर्ति श्रृंखला व्यवधानों के परिणाम स्वरूप हो सकते हैं। ठीक है, ये एग्जाम्पल है, इसको पढ़ सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में देखे गए काले मूंगे यानी ब्लैक कोरल से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट है, यहाँ पर कौन सा इसमें करेक्ट होगा? देखिए, इन्हें गहरे समुद्र के कोरल के रूप में जाना जाता है। इन्हें अपनी वृद्धि के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती ब्लैक कोरल को, और काले मूंगों में सहजीवी शैवाल नहीं होते हैं। कोरल अपने आप में वैसे ही इंपॉर्टेंट है, ये करंट से जुड़ा हुआ प्रश्न है। ब्लैक कोरल, कोरल का तीनों के तीनों करेक्ट है। प्रवाल बोलते हैं इनको हिंदी में, प्रवाल भित्ति। और दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर। ठीक है, और कौन से महासागर में? पैसिफिक प्रशांत महासागर में भी पूछ लिया जाता है। तो ब्लैक कोरल को गहरे समुद्र के कोरल के रूप में जाना जाता है, जो सभी महासागरों में पाए जाते हैं, लेकिन उप उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय समुद्रों के गहरे पानी के आवासों में सबसे आम है ये। और ये जो है गहरे महासागरों में स्थित है, इसलिए अपने, उन्हें अपने विकास के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती। ठीक है, प्रकाश वहाँ तक पहुँचेगा ही नहीं। ऊपर के उथले पानी में रीफ बिल्डिंग कोरल के विपरीत जो ब्लैक कोरल है, उनके ऊतकों में सहजीवी शैवाल की अनुपस्थिति होती है। ठीक है, जो सतही कोरल होते हैं या ऊपरी पानी में होते हैं, जो ऊपर से देख सकते हैं, तो उनमें जो है रीफ बिल्डिंग कोरल के विपरीत जो नीचे पाए जाते हैं समुद्र के नीचे जहाँ प्रकाश नहीं पहुँच पाता, उनमें वो होते हैं ब्लैक कोरल, उनके ऊतकों में जो है सहजीवी शैवाल की अनुपस्थिति होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। नेशनल इनोवेशन फंड की स्थापना कब की गई थी? नेशनल इनोवेशन फंड की स्थापना की गई थी वर्ष 2000 में। ठीक है, मार्च 2000 में एक स्वायत्त निकाय के रूप में भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की सहायता से की गई थी। और यह जमीनी स्तर पर तकनीकी नवाचारों एवं उत्कृष्ट उत्कृष्ट पारंपरिक ज्ञान को मजबूत करने के लिए भारत की राष्ट्रीय पहल है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। ये पॉलिटी का प्रश्न है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ पर यानी केंद्र पर यह सुनिश्चित करने का कर्तव्य लगाता है कि प्रत्येक राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुसार चलती है और नहीं चलेगी तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगा देंगे। फिलहाल इसका उत्तर क्या है? ना तीन सौ बावन, ना तीन सौ छप्पन, ना तीन सौ साठ, इसका उत्तर है अनुच्छेद तीन सौ पचपन। और इम्पोर्टेंट है प्रश्न, ठीक है, इसको पढ़ने से लग रहा है कि राष्ट्रपति शासन की बात हो रही है तीन सौ छप्पन में, लेकिन इसका आंसर ऑप्शन नंबर भी है। अनुच्छेद तीन सौ बावन ये है राष्ट्रीय आपातकाल, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन ये है स्टेट इमरजेंसी, ठीक है, यानी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाएगा तो शासन केंद्र सरकार चलाएगी राष्ट्रपति के माध्यम से। अनुच्छेद 360 में है वित्तीय आपातकाल। भारत में वित्तीय आपातकाल अभी तक कितनी बार लगा है? एक बार भी नहीं लगा, ठीक है। और नेशनल इमरजेंसी कितनी बार लगी है? तीन बार लगी है। और राष्ट्रपति शासन तो लगते ही रहते हैं, ठीक है। स्टेट में संवैधानिक तंत्र विफल होते ही रहते हैं। तो फिलहाल भी है इसका आंसर। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 355 प्रत्येक राज्य को बाहरी आक्रमण और आंतरिक गड़बड़ी से बचाने और यह सुनिश्चित करने के लिए केंद्र पर एक कर्तव्य लगाता है कि प्रत्येक राज्य की सरकार संविधान के प्रावधानों के अनुसार चलती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आज हाल ही में किस भारतीय को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सम्मान से सम्मानित किया गया है? रतन टाटा इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो भारतीय उद्योगपति रतन टाटा को ऑस्ट्रेलिया के, ऑस्ट्रेलिया ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है और ऑस्ट्रेलिया ने रतन टाटा को कारोबार जगत में उनके काम और उनकी परोपकारिता के लिए ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सम्मान से सम्मानित किया। ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सम्मान की बात करें तो इसकी शुरुआत चौदह फरवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को रानी एलिजाबेथ द्वितीय के द्वारा की गई थी। देखिए, आमतौर पर ये जो पुरस्कार है ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया ऐसे ऑस्ट्रेलियाई नागरिकों को दिया जाता है जो अपने काम से ऑस्ट्रेलिया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सकारात्मक बदलाव करते हैं। हालांकि यह जो सम्मान है कभी-कभी उन लोगों को भी दिया जाता है जो ऑस्ट्रेलिया के नागरिक नहीं है, for example Ratan Tata ji. Question number बारह पर आइए, विश्व पृथ्वी पृथ्वी दिवस अर्थ डे कब मनाया जाता है? ये बाईस अप्रैल को मनाया जाता है, बी है इसका आंसर। तो दुनिया भर के देश हर साल बाईस अप्रैल को अर्थ डे या पृथ्वी दिवस मनाते हैं और पृथ्वी और उसके वातावरण को संरक्षित करने के उद्देश्य से लोगों को जागरूक करने के लिए यह दिवस यानी पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। दो हज़ार तेईस के लिए पृथ्वी दिवस की थीम क्या है? Invest in our planet, important है, याद रखिएगा। मलखम खेल के बारे में तीन कथन है यहाँ पर, कौन सा इसमें करेक्ट होगा? देखिए, भारत में इस खेल की शुरुआत बारहवीं सदी में महाराष्ट्र में हुई थी और मध्य प्रदेश का राज्य खेल है ये, और अभी तक खेलो इंडिया यूथ गेम्स में मलखम को शामिल नहीं किया गया है। देखिए कर लिया गया, गलत है तीसरा, थर्ड को हटाओ तो जरा, केवल एक और दो इसका आंसर हो जाएगा ए। तो मलखम्ब या मलखम्ब, मल्ल और खम्ब से मिलकर बना है। मल्ल का अर्थ है पहलवान या बलवान और खम्ब का है खम्बा। यह भारत का एक पारंपरिक खेल है जिसमें खिलाड़ी लकड़ी के खंबे या रस्सी के ऊपर कई प्रकार के, कई है ये, कई लिखा है, ठीक है, कई प्रकार के करतब दिखाते हैं। और राष्ट्रीय स्तर पर इस खेल के तीन प्रारूप हैं मलखम के। एक है फिक्स्ड मलखम यानी स्थायी मलखम, हैगिंग हैंगिंग मलखम और शेप मलखम। बताया जाता है कि भारत में इस खेल की शुरुआत जो है बारहवीं सदी में महाराष्ट्र में हुई थी। इस खेल को लोकप्रिय बनाने में पेशवा बाजीराव द्वितीय ने अहम भूमिका निभाई और दादा बालमधर देवधर मलखम के गुरु माने जाते हैं। और वर्ष 2023 में मध्य प्रदेश ने मलखम को राज्य खेल का दर्जा प्रदान किया और मध्य प्रदेश सरकार इस खेल से संबंधित प्रभास जोशी पुरस्कार भी प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि भारत के वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट सही है इसमें? प्रत्येक पाँच वर्ष में भारत के राष्ट्रपति द्वारा गठित किया जाता है वित्त आयोग और इसका मुख्य कार्य केंद्र और राज्यों के बीच करों के वितरण की सिफारिश करना है। वित्त आयोग की सिफारिशें भारत सरकार के लिए बाध्यकारी हैं। आर्टिकल 280, ठीक है, अनुच्छेद 280 में प्रावधान है वित्त आयोग का, तो बाध्यकारी नहीं है, सलाहकारी है। बाकी प्रत्येक पाँच वर्ष में भारत के राष्ट्रपति द्वारा मुख्य काम है केंद्र और राज्यों के बीच करों के वितरण की सिफारिश करना। तो सही पूछा, सही केवल दो हैं, बी है इसका आंसर। ठीक है, प्रत्येक पाँच वर्ष में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 280 पहला करेक्ट, दूसरा भी करेक्ट है, ठीक है, और तीसरा वाला गलत है क्योंकि वित्त आयोग की सिफारिशें भारत सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। भारतीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस अप्रैल, बीस अप्रैल, चौदह अप्रैल, इक्कीस अप्रैल। इक्कीस अप्रैल को। देखिए, प्रत्येक वर्ष इक्कीस अप्रैल को भारतीय सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है और ये देश के तमाम सरकारी विभागों में लगे सभी अधिकारियों की सराहना के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। और वर्ष 2013 में इस दिवस की एक थीम भी है। थीम क्या है? विकसित भारत, नागरिकों को सशक्त बनाना और अंतिम मील तक पहुंचाना। इतिहास क्या है इसका? इस दिन की शुरुआत जो है या यह यह दिन या इसी दिन भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 1948 में मेटकाफ हाउस दिल्ली में प्रशासनिक सेवा अधिकारियों को संबोधित किया था। वहां उन्होंने सिविल सेवकों को भारत का स्टील फ्रेम कहा था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है करंट अफेयर्स का। उनचासवीं जी सेवन समिट 2023 कहाँ आयोजित की जाएगी? हिरोशिमा, जापान। ठीक है, जापान के हिरोशिमा में। तो 19 मई से 21 मई 2023 के मध्य जापान के हिरोशिमा में उनचासवां जी सेवन सम्मेलन 2023 आयोजित किया जाएगा, याद रखिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 17 है, पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा?
पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 आयोजित होगा अफगानिस्तान के, सॉरी, दक्षिण अफ्रीका के डरबन में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तो ब्रिक्स 2023 इस साल यानी पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन अगस्त के अंत में दक्षिण अफ्रीका के डरबन में आयोजित होगा। और चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? वो डिजिटली रूप से हुआ था चीन के बीजिंग में। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? ये भी इम्पोर्टेंट है। पांचवा आसियान भारत शिखर सम्मेलन ये हुआ है कुआलालंपुर में। ठीक है, और कब से कब तक हुआ है? छः मार्च 2023 को हुआ है ये। बाकी आसियान के अगर सदस्य देशों की बात करें तो इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड ने की थी इसकी स्थापना। और वर्तमान में आसियान में दस सदस्य देश हैं। कौन कौन से? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia और वियतनाम। ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। वर्तमान में सार्क में कितने सदस्य देश शामिल हैं? तो सार्क में आठ मेंबर हैं। ठीक है, आठ सदस्य देश। तो सार्क में आठ सदस्य देश शामिल है। कौन कौन से? अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। ठीक है, जितने भी मेंबर कंट्री है, सार्क में कौन मेंबर, आसियान में कौन मेंबर, जी ट्वेंटी में कौन मेंबर, जी सेवन में कौन मेंबर, ब्रिक्स में कौन मेंबर, ये सब इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एक ही फ्रेम में डाल दिया सबको। वर्ष 2023 के लिए भारत का रक्षा बजट कितना है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कितना है? आठ सात पाँच छः। ठीक है, तिरानवे हज़ार पाँच सौ तिहत्तर दशमलव छः चार करोड़, तिरानवे हज़ार पाँच सौ तिहत्तर दशमलव छः चार करोड़, तिरानवे हज़ार पाँच सौ तिहत्तर दशमलव छः चार करोड़, तिरानवे हज़ार पाँच सौ तिहत्तर, सॉरी पाँच सौ सैंतीस दशमलव तिहत्तर बोल दिया क्या, सैंतीस दशमलव छः चार करोड़ रुपए। देखिए संख्या इतना तो सब कॉमन ही है, ठीक है, तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस दशमलव छः चार करोड़, बाकी पाँच है, छः है, सात है, आठ है। वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए भारत का रक्षा बजट पाँच लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस दशमलव छः चार करोड़ रुपए है और भारत के कुल बजट का है ये तेरह प्रतिशत, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर।
तो देखिए, वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के केंद्रीय बजट में कुल पैंतालीस लाख तीन हज़ार सत्तानवे करोड़ रुपए की परिव्यय की परिकल्पना की गई है, ठीक है, परिकल्पना। और इसमें से रक्षा मंत्रालय को कुल पाँच लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस दशमलव छः चार करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया गया है, जो कि कुल बजट का तेरह दशमलव एक आठ प्रतिशत है। और इसमें रक्षा पेंशन की बात और कर लें, अगर ये पूछ ले तो एक लाख अड़तीस हज़ार दो सौ पाँच करोड़ रुपए की राशि शामिल है। तो भारत का कुल बजट पैंतालीस लाख तीन हज़ार सत्तानवे करोड़ रुपए, इसमें रक्षा के लिए पाँच लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ सैंतीस दशमलव छः चार करोड़ रुपए, कुल बजट का कितना, लगभग तेरह प्रतिशत, तेरह दशमलव एक आठ प्रतिशत। और इसमें रक्षा पेंशन देख लें तो वो कितनी है, एक लाख अड़तीस हज़ार दो सौ पाँच करोड़ रुपए की राशि। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा एक से दो बार। ये नंबर है, फुल टेस्ट पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हो, पेड टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। Civil Services Study चैनल को सब्सक्राइब रखिए।